हेलो एवरिवन एक बार फिर्ट स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर तो फ्रंट जैसा कि आप थमनेल पर देखी चुके हो आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे अच्पी जी के कुछ इंपोर्टेंट कुशन्स में लियाफ को अगामी अच्पी जेवीटी कमिशन एसाई कंड़क्टर जेवाइटी पोस्ट को नौसो पैंसेट पंचाइट उडिटर पंचाइट सेक्टरी पटवारी और वेरेस एक्जाम जो आने वाले इसमें में कंड़क बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दे और बैल आइकन प्रेस करना न भूले और और नौटिफिकेशन अन कर दे ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नौटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो फ्रेंड्स आप में इस्टाग्राम पर भी फॉल है कौन सा है गाफ ही इंपोर्टेंट कुष्डन है तो क््षेत्र फलड़की दिरिश्टी से सबसे बड़ा कर दो जिला मांतफलरदीस्टी सबसे नेक्ट को जलते हैं अगर question में पूछा जाता है कि population wise जन संख्या के आधार पर सबसे बड़ा जो जिला है वो कौन सा है तो सबसे बड़ा जिला जो है population wise वे डिस्टिक कांगड़ा है अगर पूछा जाएगी smallest district जो है population wise वो कौन सा है वो भी आपका हमने रिपूर्ट डिस्टिक ही है ये भी आपने याद रखना है और अगरे पर समय चलते हैं इसमें बोला गया है कि हिमाचल प्रदेश के प्रत्धम मुक्या आयुक्ट कोन थी तो ओप मुक्या युक्ट गोन थी सीरी एपी मून जो थे प्रत्धम मुक्या ओप मुक्या आयोक्त है यहाज रहा है और एंसी महता जो थे वह प्रत्थमग्य आयोक्त है नैस्ट कुछ्शन में परदेश के प्रत्थम मुख्या कौन थे तो फृस्ट चीफ जस्टिस मतर्देस के कौन थे तो यहां से कई बार यह पूछा गया है अगर परदेश लोक सेवा आयोग का प्रत्थम देख्ष कौन था अगले परदेश के पहले डीजी बी कौन थे डिरेक्टर जर्नल अप पुलीस जो ते वे कौन थे आई बी नेगी थे नेक्स्ट क्वेशन पर जलते हैं सबसे कम आवाद गाउं जो है वे किस जिले में है तो सबसे कम आवाद जो गाउं है वे आपके डिस्टिक को लू में है नेक्स्ट कुश्टन पर चलते हैं सारवदिक शहरी जनसंख्या वाला जीला कौन सा है तो सबसे अधिक शहरी जनसंख्या वाला जीला है वे आपका डिस्टिक शिमला है ये भी आपने याद लेकना है ये कुश्टन जो है वे एक्जाम में कई बार पूछा गया है नेक्स्ट इसमें बोलके मैं कि सबसे कम शहरी जन संख्या हùला जिला को longe सबते हैं आगल्स सबसे कम शहर जनसंख्या को है अगले प्रश्म कुर्शन बजलतेए इसमें बोलागे कि प्रत्थम पद्म श्री विजेता कौन है माचल प्रदेश के तो ये श्री कैलास महाजन है ये भी आपने याद रखना है नेक्स्ट कुशन में जलते हैं इसमें बोलागे है कि कांगडा किले का जो अंतिव मुगल किलेदार था वे कौन था इसमें पूछा गया है वे इसमें तो कांगडा किले का जो अंतिव मुगल किलेदार जो था वे कौन था वे जीवन खान था ये भी आपने याद रखना है नेक्स्ट कुशन में जलते हैं कांगडा राज्याट की सबसे चोटी हरियास्त जर् saved कोट लहर थी इंपोर्टोंट है WAT we आपने याद रखना है इसके राज्य वितायों के प्रत्थम देख्षि कौन थे तो इसके चोहान थे महान प्रत्थम महान कांतिकारी सहित्यकार जो थी वह कोन थे वह यश्पाल थे ये अपने यहाद रखना यश्पाल थे हम मेरे पुर से ये विलोंग करते थे ये कुशन भी पूँछा जय सकता है कि प्रत्थम फस wystे तो वह किस डिस्टिक से संबंदेते धिस्टिक हमेरे पुर से संबंदेते थे वह हिमाचल प्रदेश प्रसासनिक प्रसासनिक ट्रिवियूनल के प्रत्थम अध्यक्ष थे यह भी आपने याद रखना है नेस्ट क्वेश्चन पर जलते हैं इसमें बोला गया कि क्षेत्रफल की क्षेत्रफल में भारत का दूसरा और हिमाचल देश का सबसे बड़ा जो लो है यह आपने नोट ओन कर लेना है और उसके बाद जो स्थान आता है मंडी का मंडी संस्दीक जैत्र हुए हिमाचल प्रदेश का वह दूसरे स्थान पे आता है नेस्ट कॉश्चन पर जलते हैं माचल प्रत्थम महिला सपीक्र विधान सबाद यक्ष्योती तो प्रत्थम मह जान सबाद क्षेत्र से वे चुनके आए हैं यह भी आपने याद रखना है नेस्ट कॉश्चन पर जलते हैं इसमें मोला कि सोब्यत संग रूस की साहिता से निर्मित आर्ट सो मेगावाट की कोल वांद प्रियोजिना की सजीरे में इस देता है तो यह आपकी डिस्टिक वि जिले में कि माचल प्रदेश की कौन से जलन विद छudडी प्रियोजिना व पूर्णता भूमीगत थह थे जे जलन विद्योजिना बोला और जब इस देता है किस नौर में है इस बुलिए अगले प्रिशन में चलते हैं इसमें बोला गया है कि गिरी बाटा प्रोजक्ट जो है गिरी बाटा प्रोजक्ट जो है वो किसे जिले में इस्थित है तो गिरी बाटा प्रोजक्ट जो है बुडिस्टिक सिर्मोर में है यह भी आपने याद रखना है नेक्स्ट कुरिशन में चलते हैं इसमें बोला गया कि पौंगबाद प्रियोजना जो है देख कहां परस्तित है तो पौंगबाद प्रियोजना जो है तलवाड़ा में स्थित है निजाब यह आपने याद रखना है वासित प्रदेश में है वैसे लेकिन तलवाड़ा के समीप है अगले प्रशन में इसमें बोला गया है कि 450 मेगावाट की बगली हार जलविदित परियोजना जो है वो किसे नदी परस्तित है तो ये कोशन जो है एक्जाम में कई बार पूशा गया है कि बगली हार जलविदित परियोजना जो है वो किसे नदी परस्तित है तो बगली हार जो है वो आपकी चिन चिनाव नदी के उपर देता है ये भी आपने आजखना है चिनाव नदी जो है वो हिमाचप देश की सबसे बड़ी नदी है जल गनत्व के हिसाब से अगर आप से कोशन पूशा जाता है कि जल गनत्व के अधार पर बोल्यूम के हिसाब से जो सबसे बड़ी नदी है वे कौन कहलाती है यह अपने याद देखना है तो किस स्तान पर मिलती है वो रगता की का सबसे चोटा बांध जो है वह कौन सा है थो सबसे चोटा बांध यह कि मंडी डिस्टिक में है नेक्स्ट क्रिस्ट में माचिवदेशन के स tätä कि आपके सैते से याद रखना है मोइने हैं इसमें बोला गया है कि सतलुच जलविद्ध निगम जो है माचट देश की सस्तान को विशुबवेंग की सहायता से 412 मेगावाट की जलविद्ध प्रियोजना स्तापित कर रही है तो सतलुच जलविद्ध निगम जो है वो विशुबवेंग की सहायता से रामपुर शिमला में 412 मेगावाट की विद्द प्रियोजना का नाम क्या है तो इसका भवा प्रियोजना अ kan down जो है वह भावा प्रियोजणा है यह आपने याद रिखना है कि इसे डिस्टिक में हैं यह कि दिक नोर में है यह भी important हैं एक्जाम में कई बार पूछा गया है बात करते हैं संजे गांदी जल्विजित प्रियोजना के बारे में तो 120 मेगावाट 120 मेगावाट भावा खड़ सतलोज की साहिक नदी की उपर है यह किनोर जिले में 1989 में यह पूर्ण हुई थी पूरी हुई थी कब हुई थी 1989 में डेस्टिक किनोर में है यह और यह अको पता ही होगा और यह जल्विजविद प्रियोजना भी है इसमें मैं TC क्वेचंट को भ्लू मेने हैं लार्जी में पूछा गया है और 126 मेगावार्ट इसकी के पैस्टी है कुल्लूडिस्टिक में है और किस नदी के उपर है यह व्यास नदी के उपर है रहा है हिमाचल सरकार द्वारा नेर्मत सबसे बड़ी जल्विद्युत प्रियोजना है यह आपने याद रखना है माचल प्रशन में चलते हैं अगले प्रशन में चलते हैं नाथपा जाकड़ी जल्विद्युत प्रियोजना के सुरुण के लंबाई कितनी है यह आपने याद दिखना है नेक्स्ट कुर्षन में जलते हैं 2020 मेड़ सोब जल्वीदित प्रियोजिनНा कंद यहाद रही है कि किस नदी पर बनाई जा रही है तो यह आपके सथे बोदेश की सबसे पुरानी जल्वीदित प्रियोजिना जोंडरे क suivre लेकिन आप वात दियार रखनी है यह जो है जलवी दित पρι्योजना शानन जो है वो पञजाब सरकार की अधिए राभी दित पर्योजना-हिए- अगले अधिया चलते हैं चल्वी दित पर्योजना जह होकँ Dस्तोड चमबा में है किस नदी की है राभी नदी के उपर है अगले प्रिशन में जलते हैं बिनवा जल विद्येथ प्रियोजना वह आपके डिस्टिक डिस्टिक में है कंगडा में है तो इसकी बाइजनात कांगडा में है बानुअ खड जो कि वियास नदी की साइक नदी है और विन्वा जल्विधित प्रियोजना जो है वह आपकी कांगडा डिस्टिक के ध्र भी मंडल में है किस नदी के उपर है और किस डिस्टिक में है डिस्टिक की नौर में है और 450 मेघाएइड़ स्पीट्टि की नदी के उपर है एक बात आपने और रहाद रहना है अगर आपसे पूचा जाता है तो रोंग टॉंग परियोजिन आपकी लाहौल सपीरती डिस्टिक में है 2 मेगा वाड़िस की केपेस्टी है और रोंग टॉंग नाले के उपर है और सपीरती की नदी की ये सहाइक नदी है अगले प्रश्चन में चलते हैं नेक्स्ट क्वेशन में चलते हैं इसमें बोला गया कि अक्षे और जदोहन करने में हिमाचल प्रदेस का भारत में कौन सा अस्तान रहा है? तो प्रत्तमस्तान रहा है 2015 में अगले प्रशन में चलते हैं पूर्व प्रधान मंद्री राजीव गांदी और पूर्व सोबित रास्ट्रपदी मिखाइल गोर्बाचेव के मद्या हस्ताक्षित सलेख में कौन सी जल्विजित प्रियोजिना शामिल कीगे ही तो कोल्डैम प् डिस्टिक की नौर में है यह आपने याद रखना है कि इस डिस्टिक में है डिस्टिक की नौर में है यह भी इंपोर्टेंट है कि अगले प्रशन में चलते हैं नेक्स्ट प्रिशन में चलते हैं इसमें बोला गया है कि हिमाचल PARDES राज्य विद्धित बोर्ड द्वरा संचाले सेने सबसे बड़ी जल्विद्धित प्रियोजिना कौन सी है वो पारबती है दो मेगावाट की रोंग टोंग जल्विद परियोजोना की जिले में रोंग टोंग आपकी लावल स्पीती में है, शोंग टोंग की नौर में है नातरपस जाकडी तक सिरूंग की जो लबाई है वे कतनी है 27-27-28 किलोमेटर है ये भी आपने याद रखना है हिमाचल प्रदेश की सबसे वड़ी जल्विजज प्रियोजना जो है वो कौन से है वो पारबती प्रियोजना है जो कि किसे डिस्टिक में है कुलू में है दो हजार दो हजार एक्यावन जो है मेगावाड जो है इसकी के पैस्टी है नेक्स्ट क्वेशन में चलते हैं 1966 के राज्य पंदरगठ नदीनियम के द्वारा पंजाब सरकार द्वारा हिमाचल प्रदेश को बिजली पर कितने प्रतिशत रोयल्टी देने का वादा किया है तो बारा प्रतिशत का यह आपने याद रखना है 16.05 मेगवाट की आन्दरा जलवधित प्रियोजना जो है अपकी कहांस देता है वो डिश्ट क क्षिमला में है चीट गाम में यह आपने याद रखना है विश्व वेंक की साहिता से माचब देश में निर्मित पंद्रह सो मेगावाट की जल्ले विद्धित पर्योजना जो है वो कौन सी है वेज़े नाथपा ज्छाकडी जो है वो विश्व वेंक की साहिता से माचब देश में निर्मित जल्विद्धित पर्योजना है आगले प्रशने पे चलते हैं संजे जल विद्धित प्रियोजना किस नदी परस्दित है तो जिसे भाबा जल विद्धित प्रियोजना भी कहा जाता है एशिया की पहले भूमिगत जल विद्धित प्रियोजना है डिस्टिक की नोर में है किस नदी पे है सत्रोज नदी के विकास निधी के लिए कितने प्रतिश्यत विजली मुफ्त उपलब्द करवा जाती है तो बारा प्रतिश्यत मुफ्त करवा जाती है प्लस वन प्रसेंट एले डियाफ रोयल्टी जो है जाती है नेक्स्ट कर्ष्ण जलते हैं कारेन में कौन सा संगठन कर रहा है तो वो जेपी ग्रूप कर रहा है सबसे बड़ी नीजी जल्विद्विद्व प्रियोजना है बरतमान में जेपी ग्रूप ने इसे आबुधाबी की टाका कंपनी को इसे बेच दिया है अगले प्रस्ण चलत है तो 3900 मेगावाट का दोहन हो चुका है नाथपा जाकड़ी जल्विद्विद्व प्रियोजना के लिए कौन धन उपलद करवा रहा है तो बिश्व वेंक और सेंटर गोर्मेंट नेक्स्ट कुश्ण में चलते हैं इसमें बोला गया है कि पूर्णता भूमीकत विद्वि विद्विद्व प्रियोजना की नौर से शिमला की पबर नदी पर वनने वाली प्रियोजना धमुराडी सुंदा प्रियोजना है यह आपने याद रखना है धमुराडी सुंदा प्रियोजना जो है आपकी शिमला की पबर नदी पर स्तित है माचला पदेश रिकार के अंतर पूर्ण गज यह आपने याद रखना है दोजारे क्यावन मेगावाट वाले पारवति यह जुना पर सबसेदीक खर्च जो है वह कौन कर रहा है तो वह कौन से राज्य कर रहा है तो राज्यस्तान कर रहा है कोल डैम जो है वाकडाबान की आयू 10 वर्स बढ़ा देगा भारत जुए जुए में गान वी बूंज लभीज प्रयोजना क्यावाज्यम नोट में हैं पर आपको बताए बैरा सील हो गया चमेरा हो गया उहल हो ये जो हैं वह आपकी केंदर सर्धार्ज्य का स्विख्तु उफक्रम है अगले पीस में चलते हैं सुमेज जलम बज्ञ प्रयोजिना किस नदी में बेशन पालेट स्मार्ट ग्रीड जुसे शुरू कर रहा है तो आपने याद रहाना है नेक्स्ट किशनेशने पे चलते हैं ठाना प्लावन ज़ल विद्युद प्रयोज्ञड तो आपको पता है इल रोट जय करिया तो है थे परिश्व इस नदी बैसेन का हिस्सा है तो भू आपका चिनाव नदी बैसेन याद रखना है अगले बुशन परिशनों जलते हैं इसमें बोला गया कि इसमें बोला गया है कि वर्ष 2016-17 के आर्थिक सर्वेक्शन अनुसार हिमाचपदेस की कुल पहचानी गे जैनल वीडियो दुक्षमता में कितने प्रिश्चत का दो होने किया जाए सुका है तो 37, 37, 33 प्रिश्चत का इस वीडियो का ये लास्ट कॉश्चन है इसमें बोला गया कि एक परिवार को सस्ती दरों पर हमाचपदेस में कितने लेडी वल्व दिये जा रहे थे 2017 में तो दो दस वल्व दिये जा रहे थे तो फ्रेंज आज किस वीडियो में बस इतना ही आज हमने HPG के कुछ important question डिसकस किये जो में लियाखको आगामी HPGPD Commission, SI Conductor, J.O.I.T. Post, 955 पटवारी और वेरियस एक्जाम जो आने वारे इसमें में कंड़क्ट किये जाने हैं और सभी एक्जाम में ये questions होंगे वो आपको काफी helpful थावित होंगे तो friends, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी को वीडियो को लाइक, share and comment चुरूर कर दें और चैनल को भी subscribe चुरूर कर दें और बैल आइकन प्रस करना न भूलें ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो की notification आपको मिलती रहे तो friends, आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी follow कर सकते हों इंस्टाग्राम आइडी में जो link है वो मैंने description box में दे दिया है तो आज की इस वीडियो में से तना ही, तो thank you friends